नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके YouTube channel RAJASTHAN CLASSES में बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। दोस्तों आज अपन पढ़ेंगे रियासतों का एकीकरण, जो अपना टॉपिक है, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट जो है 20 क्वेश्चन पढ़ेंगे अपन RAJSTHAN GK के 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जो कि किससे संबंधित है दोस्तों, राजस्थान में जो रियासतें हुई थी उससे संबंधित है। दोस्तों इसके साथ आपको एडवांस जानकारी जो मिलेगी, एक क्वेश्चन में लगभग 5 से 7 क्वेश्चन भी बनेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन है जो आज मैं लेकर आ गया हूँ आपके लिए। दोस्तों क्विज है जो 15 मिनट की रहेगी, लेकिन इसमें आपको कितना ज्ञान मिलेगा वो है जो आप पूरा देखने पर ही आकलन कर पाएंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो ये वीडियो है आपके लिए जो जरूरी साबित होने वाला है। दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी जो पहली क्वेश्चन है इस क्विज की। आप है जो साथ साथ में जवाब देवे साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में, और वीडियो है जो कंप्लीट होने के बाद आप ज़रूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न है जो 20 में से सही हो रहे हैं। ठीक है, आपके 17 या 18 से ऊपर सही हो रहे हैं तो समझ लीजिए आपका है जो किसी भी भर्ती की आप तैयारी करते हो तो हो आपका सिलेक्शन पक्का है। दोस्तों पहली क्वेश्चन है आपके लिए, मत्स्य संघ के उद्घाटनकर्ता कौन थे? साथियों सही जवाब होगा जो कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, मत्स्य संघ के जो उद्घाटनकर्ता थे वो कौन थे? साथियों आपको 5 सेकंड का समय दिया जाएगा, 5 सेकंड का ओनली। ठीक है, तो आपको जल्दी जल्दी जवाब देना है। यहाँ पर जो बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, जिन्होंने बी ऑप्शन चुना है एन वी गाडगिल है जो सही जवाब हो जाएगा। क्या होगा? एन वी गाडगिल ये है जो मत्स्य संघ के उद्घाटन करता थे। और दोस्तों अब बात करें कि मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन थे, तो दोस्तों मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री शोभाराम जी कुमावत थे। शोभाराम कुमावत जो थे ये मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री थे। दोस्तों आज 23 जो है मार्च है और 23 मार्च है जो इनकी पुण्यतिथि है। शोभाराम जी कुमावत की 36वीं पुण्यतिथि है। कितनी? 36वीं पुण्यतिथि है। ठीक है, अपना है जो सही जवाब है जो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। शोभाराम जी कुमावत प्रधानमंत्री थे और मत्स्य संघ के उद्घाटनकर्ता जो थे वो एन वी गाडगिल थे, और सलाहकार जो थे वो जो कहने वाले जो नाम देने वाले थे वो कौन थे? के एम मुंशी थे दोस्तों। ठीक है, याद रखना आपको के एम मुंशी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, भरतपुर के स्वतंत्रता सेनानी जो मत्स्य संघ के प्रधान उप प्रधानमंत्री रहे, जिन्हें जनता प्यार से दूसरा जवाहरलाल नेहरू कहती थी, उनका नाम क्या है? साथियों जल्दी जल्दी है जो जवाब देवें, आपका इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? बिल्कुल आपका जो सही आंसर होगा बिल्कुल बी ऑप्शन होगा। जिन्होंने बी ऑप्शन चुना बिल्कुल सही है। भरतपुर के स्वतंत्रता सेनानी जो मत्स्य संघ के उप प्रधानमंत्री रहे थे और जो पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी रहे थे, और मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन रहे थे? तो दोस्तों मत्स्य संघ के जो प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत, मैंने आपको अभी जो बताया है।
ठीक है, और ये जो उप प्रधानमंत्री रहे थे स्वतंत्रता सेनानी जो भरतपुर के थे, इन्हें दूसरा जवाहरलाल नेहरू भी कहा जाता है। ठीक है, आपको है जो याद रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट दोस्तों जो है इसकी यदि बात करें मत्स्य संघ की, तो मत्स्य संघ जो कब हुआ था, ये मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ था दोस्तों? 18 मार्च को हुआ था। 18 मार्च, ये 18 मार्च कौन सा है? 18 मार्च 1948 को हुआ था। ठीक है, आपको याद रखना है मत्स्य संघ का उद्घाटन 18 मार्च 1948 को हुआ था। इनके जो प्रधानमंत्री रहे थे वो रहे थे शोभाराम कुमावत। ठीक है, और जो उप प्रधानमंत्री रहे थे वो रहे थे पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी जो कि भरतपुर से थे। शोभाराम कुमावत कहाँ से थे दोस्तों? शोभाराम कुमावत अलवर से थे। और उस समय जो राजधानी थी वो कौन थी, कौन सी थी? अलवर ही थी दोस्तों। राजधानी जो थी वो अलवर ही थी। और राज प्रमुख महाराजा धौलपुर के है जो यहाँ पर बनाए थे मत्स्य संघ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व राजस्थान के निर्माण में निम्न में से कौन सी रियासत शामिल नहीं थी? दोस्तों सही जवाब देना है आपको, करेक्ट आंसर देना है। पूर्व राजस्थान के निर्माण में निम्न में से कौन सी रियासत जो शामिल नहीं की गई थी वो कौन सी रियासत है? यहाँ पर सही जवाब आपका जो होगा सी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल, उदयपुर जो रियासत है यहाँ पर ये निर्माण राजस्थान के निर्माण के समय है जो रियासत शामिल नहीं थी, उदयपुर रियासत। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राजस्थान का निर्माण कब हुआ था? साथियों सही जवाब देना है आपको, संयुक्त राजस्थान का निर्माण कब हुआ था। उसके बाद मैं आपको एडवांस जानकारी भी दे देता हूं साथ ही साथ। बिल्कुल जो सही ऑप्शन होगा बी ऑप्शन होगा। कौन सा बी ऑप्शन? आप साथ साथ में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको इसकी यदि पीडीएफ चाहिए, ये जो अपनी अपन क्विज पढ़ रहे हैं आज की, जो कौन सी क्विज है एकीकरण की, इसकी यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर दीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर दीजिए, वहाँ पर आपको वन वीक बाद है जो मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा आपका सही आंसर बी ऑप्शन। अब आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का है जो उद्घाटन हुआ था, निर्माण हुआ था। अब यहाँ पर बात करें कि इसको राजधानी कौन सी बनाई गई थी, तो दोस्तों उदयपुर बनाई गई थी। ये जो चरण था ये कौन सा चरण था? संयुक्त राजस्थान जो कौन सा चरण था दोस्तों? तृतीय चरण था। कुल कितने चरण हुए थे? 7 चरण हुए थे रियासतों के एकीकरण के लिए। राजस्थान के एकीकरण में कुल 7 चरण हुए थे, जिसमें से संयुक्त राजस्थान जो है ये तृतीय चरण था। 18 अप्रैल 1948 को उद्घाटन हुआ था और इसकी राजधानी उदयपुर बना था। राज प्रमुख जो बने थे महाराणा बने थे, कौन? महाराणा भूपाल सिंह राज प्रमुख बने थे। और यहाँ पर प्रधानमंत्री की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर प्रधानमंत्री रहे थे माणिक्यलाल वर्मा रहे थे, माणिक्यलाल वर्मा जी रहे थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान संघ में किसे शामिल करके संयुक्त राजस्थान का निर्माण पूर्ण हुआ था? दोस्तों जो राजस्थान संघ में किसे शामिल किया गया जिससे संयुक्त राजस्थान का निर्माण हुआ? दोस्तों राजस्थान संघ जो है ये कौन सा है? ये द्वितीय चरण था। कौन सा था? द्वितीय चरण था राजस्थान संघ, जो कि कब हुआ था? 25 मार्च को। दोस्तों आगे क्वेश्चन भी आ जाएगा, आपको याद रखना है, क्वेश्चन भी आ सकता है आगे इसी क्विज में। 25 मार्च 1948 को हुआ था, ठीक है, याद रखना आपको। ये कौन सा हुआ? दूसरा चरण जो हुआ था, द्वितीय चरण 25 मार्च 1948 को, और राजस्थान संघ जिसका नाम दिया गया था। अब अपन बात करते हैं राजस्थान संयुक्त राजस्थान का निर्माण पूर्ण हुआ किससे? राजस्थान संघ में किसे शामिल करते संयुक्त राजस्थान का निर्माण हुआ, जो कि तृतीय चरण हुआ था, और इसके अंदर जो मिलाया गया था वो आपको सही जवाब देना है। बिल्कुल दोस्तों सही जवाब है उदयपुर, जिन्होंने उदयपुर चुना यहाँ पर सही जवाब है। बिल्कुल दोस्तों जल्दी जल्दी आप दे रहे हैं जवाब, जी हाँ सभी है जो उत्तर दे दीजिएगा। साथ ही साथ इसका आपको मैंने बता ही दिया है संयुक्त राजस्थान का जो डिटेल में वो पिछले क्वेश्चन में। चलिए, संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन रहे थे? संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री हाल ही में बताया, जो चौथे क्वेश्चन में आपको बताया अभी। तो दोस्तों सही जवाब कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? सिक्स नंबर क्वेश्चन के अंदर आपका सही जवाब ए ऑप्शन, बिल्कुल माणिक्यलाल। हाल इतना तो आप याद रख ही सकते हैं दोस्तों इतनी देर के लिए, तो माणिक्यलाल वर्मा है जो आपका सही आंसर हो जाएगा, संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री रहे थे। और एक बार फिर से बता देता हूँ, राज प्रमुख जो रहे थे मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह रहे थे, राज प्रमुख मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह, मेवाड़ महाराणा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन कब हुआ था? 18 अप्रैल 1900, कब? 18 अप्रैल 1938 को हुआ था, 48 को हुआ था। चलिए नेक्स्ट सात नंबर क्वेश्चन है, वृहद राजस्थान का राज प्रमुख किसे बनाया गया? जो वृहद राजस्थान, अब देखिए ये अपन चौथे चरण पे आ चुके हैं, चौथा चरण है ये, ठीक है, ये सातवां क्वेश्चन जो है ये चौथे चरण पे बना हुआ है। अब सही आंसर क्या होगा इसका? बिल्कुल सात का। ये दोस्तों तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा 2012 में पूछा गया प्रश्न है, रिपीट होने की संभावना भी हो सकती है। दोस्तों सही जवाब बिल्कुल ए ऑप्शन है, वृहद राजस्थान का राज प्रमुख जो बनाया गया, वृहद राजस्थान का राज प्रमुख बिल्कुल सवाई मान सिंह है जो सही जवाब है। और सवाई मान सिंह है जो उस समय किसके महाराजा थे? जयपुर के महाराज थे और जयपुर शासक थे सवाई मान सिंह। अब इसी चरण की बात करें तो वृहद, वृहद राजस्थान या वृहत राजस्थान कह सकते हैं, जिसका 30 मार्च को उद्घाटन हुआ था, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को उद्घाटन हुआ था। दोस्तों यदि बात करें तो इसकी राजधानी की, तो राजधानी कौन सी रही थी? तो दोस्तों राजधानी जो रही थी जयपुर, और यहाँ पर है जो जयपुर को साथ में मिला लिया गया था। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो प्रधानमंत्री रहे थे वो कौन रहे थे? प्रधानमंत्री की बात करें तो दोस्तों प्रधानमंत्री जो रहे थे हीरालाल शास्त्री रहे थे। अब से बता दूं दोस्तों, हीरालाल शास्त्री चौथे चरण से छठे चरण तक, चौथा, पांचवा, चार, पांच और छह कंटिन्यू तीन चरण के अंदर जो प्रधानमंत्री की बात करें तो प्रधानमंत्री जो रहे थे हीरालाल शास्त्री ही रहे थे। और सप्तम चरण के अंदर जो प्रधानमंत्री रहे थे वो रहे थे मोहनलाल सुखाड़िया। बिल्कुल सही, इसका आंसर जो होगा वो होगा ए ऑप्शन सवाई मानसिंह। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन और जानकारी हासिल करते हैं। किस रियासती ठिकाने का विलय वृहद राजस्थान के निर्माण हेतु संयुक्त राजस्थान में नहीं किया गया? दोस्तों क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। किस रियासती ठिकाने का विलय जो वृहद राजस्थान के निर्माण हेतु संयुक्त राजस्थान में नहीं किया गया? हाँ जी, अभी जवाब देना है आपको। पटवार पुलिस जो एग्जाम में ये पूछा गया प्रश्न है, आठ नंबर का आपको सही जवाब देना है। बिल्कुल सी ऑप्शन सही है, नीमराणा। ये नीमराणा कहाँ पर है आज के टाइम में, जो वर्तमान में कहाँ पर है दोस्तों? अलवर में है नीमराणा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृहद राजस्थान की राजधानी किसे बनाया गया? जी हाँ दोस्तों, अभी अपन ने जो डिस्कस किया इसके बारे में, पटवार 2011 में पूछा गया प्रश्न है। सही जवाब इसका कौन सा हो जाएगा? वृहद राजस्थान की राजधानी किसे बनाया गया? बिल्कुल सही जवाब है, वृहद राजस्थान की जो राजधानी बनाया गया वो किसे बनाया गया? बी ऑप्शन, जयपुर को बनाया। अब बात करें वृहद राजस्थान की, एक बार फिर से वृहद राजस्थान 30 मार्च, कब? 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को इसका उद्घाटन किया। यहाँ पर जो प्रधानमंत्री रहे थे हीरालाल शास्त्री रहे थे। राज प्रमुख यहाँ पर रहे थे महाराज जो मानसिंह, जयपुर महाराजा मानसिंह द्वितीय रहे थे। ठीक है, कौन? राज प्रमुख। और महाराज प्रमुख की बात करेंगे तो यहाँ पर उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह रहे थे दोस्तों, महाराज प्रमुख। ठीक है, उदय सिंह जो उदयपुर के महाराणा थे वो भूपाल सिंह, जो तृतीय चरण में भी रहे थे, मतलब कि संयुक्त राजस्थान में, और इसके अंदर भी रहे थे। राजधानी जयपुर 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास, बराबर सही। दसवां क्वेश्चन दोस्तों, क्विज है जो आधी आ चुकी है। दसवां क्वेश्चन आपको जानकारी जो है, I think आपको क्विज है जो अच्छी लग रही होगी। क्विज दोस्तों अच्छी है लगी आपको तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आपके लाइक से हमें जरूर है जो हम आपके लाइक से, एक लाइक से हम मोटिवेट जरूर होते हैं दोस्तों। आपके लिए ही तो ये क्विज बना रहे हैं, आपके लिए अच्छे अच्छे जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके लिए लेके आ रहे हैं, मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम में जो लेकर आ रहे हैं दोस्तों। आप ज़रूर अपडेट रहिएगा अपने चैनल से। आप चैनल पर यदि पहली बार है आप स्वयं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको जब भी हम यहाँ से वीडियो अपलोड करें आपको जस्ट नोटिफिकेशन मिल जाए और आप है जो लाइव आ सकें। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर सही जवाब इस प्रश्न का कौन सा हो जाएगा? दसवें का दोस्तों अब आप देखेंगे ये जो वृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया, तो दोस्तों ये तो अपन ने चर्चा कर ली, आपको शायद याद ही है। बीएसटीसी में पूछा गया प्रश्न है, बीएसटीसी 2013 में आप देखेंगे अब ये कितने एग्जाम में पूछा गया है। आरएएस और आरटीएस जो एग्जाम होता है उसमें 2007 में पूछा गया प्रश्न है। और सेकंड ग्रेड जो सेकंड ग्रेड हिंदी टीचर 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है, सेकंड ग्रेड हिंदी टीचर में। और दोस्तों आरएएस उन्नीस सौ अट्ठासी जो हुआ था पेपर, इसमें भी पूछा गया। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ पर है जो सही जवाब जो होगा कौन सा हो जाएगा, बिल्कुल ए ऑप्शन हीरालाल शास्त्री। मैंने आपको बताया ना कि चौथे जो चौथा चरण हुआ था, चौथा, पांचवा और छठा, जिसमें तीनों में जो हीरालाल शास्त्री हुए थे। तो ये जो वृहद राजस्थान है ये कौन सा चरण है, ये चतुर्थ चरण है, ठीक है। और ये जो कब हुआ था, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को उद्घाटित तो हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह क्वेश्चन, राजस्थान के निर्माण के लिए बृहत्तर राजस्थान में कौन सा भाग शामिल किया गया। अब अपन बढ़ गए हैं आगे, बृहत्तर राजस्थान पांचवा चरण, ठीक है। अब यहाँ पर सही जवाब आपका कौन सा हो जाएगा, राजस्थान के निर्माण के लिए बृहत्तर राजस्थान में कौन सा भाग शामिल किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही जवाब बिल्कुल जिन्होंने बी ऑप्शन चुना बिल्कुल सही है, सिरोही जिले का कुछ भाग है जो यहाँ पर शामिल किया गया, ठीक है, सिरोही जिले का कुछ भाग है जो यहाँ पर शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण के सप्तम चरण के दौरान झालावाड़ जिले के किस क्षेत्र को मध्य प्रदेश में मिलाया गया था। तो दोस्तों सही जवाब बारहवें का सही जवाब देना है आपको, जल्दी जल्दी बताएं। जी हाँ बिल्कुल है, जो आप लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न हैं जो सही हो रहे हैं। यहाँ पर आंसर देख के है जो यहाँ पर यदि आप लाइव है तो जल्दी जल्दी आंसर देवें। बारहवें का सही जो जवाब है आपका ए ऑप्शन है। सिरोज नाम से जो स्थान था, क्षेत्र था, ये है जो कहाँ पर मिलाया गया, ये सप्तम चरण में मिलाया गया दोस्तों। और झालावाड़ जिले का जो क्षेत्र था और मध्य प्रदेश के अंदर मिलाया गया, ठीक है। और सप्तम चरण है जो कब हुआ था, तो दोस्तों सप्तम चरण है जो वर्तमान राजस्थान के रूप में जाना गया और एक नवंबर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, आप सभी को पता होना चाहिए वर्तमान राजस्थान कब अस्तित्व में आया था, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में जो अस्तित्व में आया था। और राजधानी है जो जयपुर को निर्धारित की थी और राज्यपाल और मुख्यमंत्री की यहाँ पर पद है जो निर्धारित कर दिए थे और महाराज प्रमुख और राज प्रमुख सप्तम चरण के अंदर हटा दिए गए थे। चलिए दोस्तों ये और भी जानकारी आगे हासिल करते हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान का प्रथम राज्यपाल किसे बनाया गया। दोस्तों मैंने अभी आपको बताया कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को वर्तमान राजस्थान के रूप में जो राजस्थान अस्तित्व में आया और उस समय राज्यपाल और मुख्यमंत्री की जो पद है जो यहाँ पर निर्धारित कर दिए गए थे, फिक्स कर दिए गए थे, और वो महाराज प्रमुख और राज प्रमुख वो पद है जो हटा दिए गए थे और प्रधानमंत्री का जो पद था। दोस्तों अब है जो यहाँ पर सप्तम चरण के अंदर 1 नवंबर 1956 को राज्यपाल किसे, प्रथम राज्यपाल किसे नियुक्त किए गए थे? दोस्तों सही जवाब सरदार गुरुमुख निहाल सिंह है जो सही उत्तर हो जाएगा। और है जो सही उत्तर कौन सा होगा? गुरुमुख निहाल सिंह सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बड़ा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यानपूर्वक पढ़े। राजस्थान की उस एकमात्र देसी रियासत का नाम बताइए। ध्यानपूर्वक पढ़ना है, वापस नहीं पढ़ेंगे। जहां के शासक सुदर्शन देव ने पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना 14 अगस्त 1947 को कर दी थी। दोस्तों सही जवाब देना है आपको। जो देखिए जहां के शासक सुदर्शन देव, जिनका नाम भी बता रहे हैं आपको, पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना 14 अगस्त को 1947 को कर दी थी, और वो कौन सी रियासत के शासक थे? और सही जवाब जो होगा आपका बिल्कुल बी ऑप्शन, जिन्होंने शाहपुरा जो भीलवाड़ा की रियासत थी, शाहपुरा है जो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता से पूर्व राजस्थान की रियासतों में agent of the governor general का प्रधान कार्यालय उस समय कहां पर स्थित था? दोस्तों सही जवाब जो होगा आपका कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल सी ऑप्शन, जिन्होंने सी ऑप्शन चुना माउंट आबू है जो सही जवाब है। और हाल में माउंट आबू कौन से जिले में स्थित है? सिरोही में है। ठीक है, किसी को यदि पता नहीं है तो जल्दी है जो अभी से है जो रट लीजिएगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है रटने योग्य ही क्वेश्चन है, आपको है जो याद रखना है, रटना है बिल्कुल। दोस्तों जो प्रश्न है थोड़े से बड़े लग रहे हैं आपको। अलवर के किस महाराजा ने अठारह सौ सत्तावन में आगरा के किले में घिरे हुए अंग्रेजों की स्त्रियों व बच्चों की सहायता के लिए अपनी सेना और तोपखाना भेजा था? तो इसका सही जवाब होगा कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल जो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बड़े लग रहे हैं, ये फॉन्ट जो है साइज है ये थोड़ी बड़ी है, बाकी दो लाइन में ये क्वेश्चन है जो बन जाता है। ठीक है, तो सही जवाब जो होगा ये ए ऑप्शन हो जाएगा, महाराणा प्रताप सिंह है जो आपका सही जवाब है। और ये कहाँ के थे? ये अलवर के थे महाराणा प्रताप सिंह, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में आगरा के किले में घिरे हुए अंग्रेजी की स्त्रियों व बच्चों की सहायता के लिए अपनी सेना और तोपखाना भेजी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माण के समय प्रचलित चार श्रेणियां, चार श्रेणियों के राज्यों में से राजस्थान किस श्रेणी में शामिल था? दोस्तों सही जवाब जो प्रश्न है जो थोड़ा अटपटा है, आपने देखा भी होगा या नहीं भी, तो दोस्तों ये है जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आपका जो सही जवाब होगा बी ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा बी ऑप्शन है जो सही जवाब हो जाएगा? श्रेणी बी है जो राजस्थान को कौन सी श्रेणी में रखा गया था? बी श्रेणी में रखा गया था।
चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम देसी राज्य जहां सर्वप्रथम जनतांत्रिक और पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना हुई थी, और प्रथम देसी राज्य जो उस समय हुआ था वो कौन सा हुआ था? दोस्तों सही जवाब जो है वो कौन सा हो जाएगा आपका? बिल्कुल डी ऑप्शन शाहपुरा है जो सही उत्तर है। जो है ये 14 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को भी, 1947 को भी ये पहले ही, एक दिन पहले ही है जो इन्होंने घोषणा कर दी थी। प्रथम देसी राज्य जहां सर्वप्रथम जनतांत्रिक और पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना हो गई थी। ठीक है, और दोस्तों यदि बात करें पंचम चरण की तो आपको बताया है पंचम चरण जो संयुक्त वृहत्तर राजस्थान के रूप, रूप में जो उभरा था, और 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को, कब? 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को जो है ये कब हुआ था? पंचम चरण के रूप में हुआ था। पंचम चरण जिसका नाम क्या रहा था? संयुक्त वृहत्तर राजस्थान। और चतुर्थ चरण का वृहत्तर राजस्थान रहा था, पंचम चरण का संयुक्त वृहत्तर राजस्थान रहा था, जिसके प्रधानमंत्री आपको मैंने बताया है चतुर्थ, पंचम और षष्ठम के जो हीरालाल शास्त्री रहे थे, और राजधानी है जो इसकी जयपुर रही थी। दोस्तों आपको बता दूं चतुर्थ चरण से चरण के बाद जो राजधानी है जो इस रियासतों की, जो चरणों की और राजस्थान की, तो जयपुर है जो कब से चतुर्थ चरण से जयपुर को राजधानी कब से बनाया था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास से ही बना दी थी। तो दोस्तों उसके बाद है जो जयपुर राजधानी है जो फिक्स रही थी। चलिए नेक्स्ट है राजस्थान की देसी रियासतों में सबसे प्राचीन रियासत जिसकी स्थापना गुहिल ने की थी किसे माना जाता है? गुहिल है जो किस जो रियासत से या किस साम्राज्य से माना जाता है? उस समय जो साम्राज्य जो माना जाता था, शासनकाल है जो किस साम्राज्य का था? तो दोस्तों गुहिल है जो मेवाड़ से थे, आप सभी को पता है, ठीक है। और जो गुहिल राजवंश की स्थापना की थी वो किसने की थी? गुहिल ने की थी, ठीक है दोस्तों। तो आपको याद रखना है पाँच सौ छियासठ ईस्वी में की थी, याद रखिएगा, ठीक है। अब बात करें कि मेवाड़ में जो गुहिल राजवंश की नींव है गुहिल ने, और गुहिल थे कौन? दोस्तों रा, भगवान रामचंद्र माना जाता है कि भगवान रामचंद्र के जो पुत्र थे कुश, कुश की जो वंशज थे, कुश के जो कुश शासक थे, कुश के वंशजों में से गुहिल जो प्रतापी राजा हुआ था, उसने जो मेवाड़ में राजवंश की स्थापना की। किस राजवंश की? गुहिल राजवंश की। और ये जो किस देव को अपना आराध्य मानते थे? गुहिल। तो दोस्तों मेवाड़ के जो गुहिल है ये एकलिंग जी को अपना आराध्य मानते थे, एकलिंग जी को, जो कि एकलिंग जी किसे माने गए? शिव जी को माने गए, भगवान शिव को, ठीक है दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन अपनी आ चुकी है, आज की 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन अपने कंप्लीट होने जा रहे हैं। दोस्तों ये जो आज क्विज है जो काफ़ी लंबी हो गई है, आपको है जो एडवांस जानकारी देने की मैंने जो कोशिश की है, और आपने जो वीडियो कंप्लीट देखा आपको उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत शाहपुरा को माना जाता है, सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत किसे माना गया था? शाहपुरा को, जो कि जनतांत्रिक और उसके लिए जो संपूर्ण उत्तरदायी जो मानी जाती है। और सबसे बड़ी जो रियासत कौन सी थी इनमें से, जयपुर थी, मेवाड़ थी या जोधपुर या जैसलमेर, इनमें से सबसे बड़ी रियासत। दोस्तों सही जवाब देना है आपको। बिल्कुल आप सभी का सही जवाब सी ऑप्शन जोधपुर रियासत जो थी सबसे बड़ी रियासत थी, जो कि और दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें जोधपुर रियासत जो थी सबसे बड़ी रियासत थी, जिसके अंदर बीकानेर भी था। तो दोस्तों इस प्रकार है जो आपको है जो ये सारे क्वेश्चन है जो याद रखने हैं। दोस्तों षष्ठम चरण की अपने बात नहीं की, थोड़ी सी बात कर लेते हैं षष्ठम चरण की। दोस्तों ये जो चरण था संयुक्त वृहत्तर राजस्थान के रूप में जो हुआ था सात फरवरी के दिन, सात फरवरी उन्नीस सौ उनपचास को है जो इसका उद्घाटन हुआ था, संयुक्त वृहत्तर राजस्थान, ठीक है। और जो इसकी राजधानी आपको बता दिया मैंने, जयपुर थी। जयपुर है जो चतुर्थ चरण के बाद जयपुर फिक्स हो गई थी। महाराज प्रमुख उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह रहे थे। सभी में जो महाराज प्रमुख चौथे में, पांचवें में, छठे में जो महाराज प्रमुख रहे थे वो भूपाल सिंह ही रहे थे। और राज प्रमुख जो रहे महाराज मान सिंह रहे, जो कि कहाँ के थे, जयपुर के थे। और ये राज प्रमुख जो कब से रहे हैं, चतुर्थ चरण से षष्ठम चरण तक राज प्रमुख रहे। और प्रधानमंत्री जो है ये हीरालाल शास्त्री ही रहे थे। और जो सप्तम चरण की बात करें तो मुख्यमंत्री दोस्तों कौन रहे थे सप्तम चरण में? सप्तम चरण में मुख्यमंत्री जो रहे थे वो रहे थे मोहनलाल सुखाड़िया, जो पहले मुख्यमंत्री रहे थे। और मोहनलाल सुखाड़िया जो है वो सर्वाधिक है, जो सर्वाधिक चार बार बने हुए मुख्यमंत्री है। यदि राजस्थान में बात करें तो सबसे ज्यादा बार बने हुए जो मुख्यमंत्री है वो है कौन है दोस्तों? मोहनलाल सुखाड़िया। तो दोस्तों इस प्रकार है जो आपको याद रखनी है। पूरी जो क्विज है अपनी कंप्लीट हो गई। आपको पसंद आई है क्विज तो दोस्तों वीडियो को है जो लाइक ज़रूर करें। दोस्तों आपके एक लाइक से हमें ज़रूर है जो मोटिवेट होना होता है। और दोस्तों आप हमेशा पढ़ने के लिए, इसी प्रकार पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल प्रेस ज़रूर दबा दीजिए, ताकि जब भी हम यहाँ से वीडियो अपलोड करें आपको जस्ट नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमेशा अपडेट रहेंगे। दोस्तों इसी प्रकार जो सभी भर्ती परीक्षाओं की और भर्ती अपडेट की जानकारी भी आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों ज़रूर है जो अपना विश्वास और स्नेह हमेशा के लिए बनाए रखें अपने चैनल पर और पढ़ते रहिए RAJASTHAN CLASSES के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।